देसी कलाकार।
नमस्कार, मैं हूं अमोल और आप सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस VKB के खास प्रोग्राम में। एक बहुत ही खास मेहमान है, मराठीत एक म्हण आहे, अ, उंची लहानपण कीर्तिमान, छोटा पैकेट बड़ा धमाका। तो ऐसे ही छोटे से राघव हमारे साथ है। तीन अलग अलग कीर्तिमान जो है वो उसके नाम पर स्थापित है। मैं उतने शायद अच्छे से ना बता पाऊँ, इसलिए राघव खुद ही बताएगा। राघव पाँच साल की उम्र में एक रिकॉर्ड, छः साल की उम्र में एक रिकॉर्ड, फिर तीसरा रिकॉर्ड सात साल की उम्र में, और सारे रिकॉर्ड जो है वो अपनी दादी को डेडिकेट करता है। क्यों राघव?
हाँ।
नानी को, नानी को डेडिकेट करता है। तो मुझे एक बात बताओ राघव, कौन से कौन से रिकॉर्ड्स तुम्हारे नाम पर है?
फर्स्ट मेरा टाइल्स हमने एक मिनट में वन ट्वेंटी फाइव टाइल्स फोड़े थे, फोड़ा था। फिर अपना मैंने सेकंड टाइम चक्रासन में सीढ़ियाँ चढ़ी थी one minute fifty one second में। अभी उसका उल्टा चक्रासन में उतरा था सीढ़ी वन मिनट थर्टीन सेकेंड में।
वाह, मुझे एक बात बताओ, तुमको डर नहीं लगता जब तुम चढ़ते हो उतरते हो चक्रासन करते हो?
डर तो बहुत लग रहा था सर।
फिर, फिर किया कैसे तुमने?
सर ने बताया तो फिर करा।
अच्छा, मुझे एक बात बताओ, प्रैक्टिस कितने समय करते हो, उठते कितने बजे हो, और स्कूल तो अभी बंद ही होगा ना, तो रोज सुबह उठते कितने बजे हो फिर?
हम्म। छः बजे।
छह बजे उठते हो, और उठ के क्या करते हो सबसे पहला काम?
अपना छः बजे फिर अपना मैं ब्रश वगैरह करता हूँ। फिर अपना मेरे सात से आठ एक क्लास होती, फिर आठ से नौ क्लास होती, फिर नौ से सर की क्लास, फिर मेरे बारह से एक, नौ से बारह सर की क्लास, फिर बारह से एक अपना सावजी मैम की क्लास, फिर अपना मैथ्स की क्लास, सावजी मैम मैथ पढ़ाती है। फिर एक घंटा खाना खा के अपना सेकंड टाइम आरती मैम की क्लास फुल सब्जेक्ट अपना, फिर फोर ओ क्लाक बाद से कराटे क्लास, कराटे क्लास से फिर एक, एक क्लास, फिर घर पे आठ बजे।
पूरा समय तुम क्लास ही करते रहते हो, खेलते कब हो फिर?
नहीं
नहीं खेलते हो? अरे यार, ये तो बड़ी ज्यादती है। मुझे एक बात बताओ, कितना समय लगता है कोई रिकॉर्ड जब तुम अटेम्प्ट करने के लिए शुरू करते हो तो कितना टाइम लगता है, कितने दिन पहले प्रिपरेशन चालू करते हैं सर?
सर मेरे को नहीं मालूम, सर से पूछो।
हाँ सर से तो सर विजय सर, ये विजय जी है जो कि हमारे राघव के सर ट्रेनर है, मैं कहूँगा कि गुरु है उसके। राघव ने जो भी अटेम्प्ट्स किए हैं उनमें इनका बहुत बड़ा योगदान रहा है। मैं कहूँगा उम्र बहुत कम है, बहुत आपको भी एक ये रहता होगा, मैं कहूँगा कि बहुत एक प्रेशर रहता होगा, इतने कम बच्चे से इतनी सारी चीज़ें करा लेना है, वो भी सबकी देखरेख में। शुरुआत कैसे करते हैं, क्या-क्या चीज़ों पे खास ध्यान रखते हैं?
सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि जब राघव ढाई साल का था, ढाई साल की उम्र में राघव की मम्मी ने हमारे एकेडमी में राघव को लेके आए थे कि सर प्लीज़ राघव को आप क्लास कराटे क्लास में ज्वाइन करा दीजिए। फिर मतलब मैम ये तो बहुत छोटा है, ये शायद प्रैक्टिस नहीं कर पाएगा। नहीं इसमें मम्मी बोले ठीक प्लीज़ नहीं करा दीजिए, आप खेलने दीजिए बोले इसको। तो हमने इसको एज अ खेलने के हिसाब से हमने राघव को क्लास में ज्वाइन कर दिया।
पर उनको ध्यान नहीं देता, पर मेरा ध्यान धीरे धीरे इस पर लगने लगा और धीरे धीरे राघव प्रैक्टिस डेवलप करने लगा, अच्छा करने लगा। पिकअप इसका बहुत ही, इसका माइंड बहुत शार्प है। इसको अगर मैं आज वो चीज़ बताऊंगा तो कल वो मुझे परफेक्ट करके दिखाएगा। तो मैंने को फिर फोकस करना चालू कर दिया। धीरे फोकस करते फिर इसमें लगा चलो इस पर टाइल्स फोड़ा जाए। तो टाइल्स फोड़ने के पहले मैं थर्मोकॉल फोड़ा था। टेक्निक देखने की इसके हैंड मूवमेंट कैसे होंगे फोड़ने के लिए। मैंने इसको लोग खड़ा उतरा, टाइल ने थर्मोकॉल फोड़ा, फिर एक मैंने इसको टाइल्स दिया। टाइल्स करते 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 इसको टाइल्स की मैंने रूटिंग बढ़ा दिया धीरे धीरे करके। और फिर मैंने नहीं अभी इसे टाइल्स फोड़ तक सक रहा है तो इसके रिकॉर्ड बनाया जा। फिर ने एक पाँच साल की उम्र में एक पहला रिकॉर्ड उसने बनाया, एक एक मिनट फिफ्टी वन सेकंड में एक सौ पच्चीस टाइल ने सीपन बेरा स्कूल में ब्रेक किया था। फिर धीरे फिर लॉकडाउन लग गया। लॉकडाउन के बाद से हमारी टोटल दो सौ क्लास बंद। फिर जैसे कैसे लॉकडाउन खुला, फिर मम्मी पापा ने बोला सर इसका पूरा प्रैक्टिस में लॉस हो रहा है, क्लास तो अपनी बंद है, क्यों ना आके अब हमारे घर में पढ़ा है। फिर घर में आके राघव को मैंने पढ़ाया। घर में आके धीरे धीरे योगा, जिम्नास्टिक, कराटे सब चलने लगा। फिर मैंने चलो एक फोकस किया। मम्मी का इनका सबसे ज़्यादा फोकस सर एक रिकॉर्ड बनाई, एक और रिकॉर्ड, मैंने चलो एक बार सीढ़ी चक्रासन सिखाया, मैंने चलो राघव सीढ़ी चढ़ना चालू करो। फिर ये सीढ़ी चढ़ते चढ़ते और इसमें मतलब चलो स्पीड बढ़ाया जाए, टाइमिंग कवर किया जाए। इनने इस पर भी टाइमिंग कवर किया। फिर इसमें एक छः साल को में एक रिकॉर्ड बना लिया उसने। ये दो रिकॉर्ड बना उस समय, India book of record, India book of record में भी उसने अपना नाम दर्ज किया और हाई रेंज वर्ल्ड रिकॉर्ड में भी अपना नाम दर्ज किया। उसने सीढ़ी चढ़ा था। फिर सेकंड थर्ड अब इसका रिकॉर्ड है, इसने हमने अभी अच्छी प्रैक्टिस एक साल से प्रैक्टिस कर रहा था कि सीढ़ी से टाइमिंग कवर कर रहा था। पहली बार ने तीन मिनट लगाया, अब धीरे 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 करते करते एक मिनट एक एक मिनट फोर्टी सेकेंड, फिर अब भी इसने जो रिकॉर्ड बनाया एक मिनट थर्टी सेकेंड में उन्होंने अपना रिकॉर्ड बनाया। वो भी उल्टे सबसे हार्ड है, क्योंकि ग्रेविटी फोर्स देखा तो ग्रेविटी फोर्स पूरा नीचे होता है, उस पर पूरा आपका ब्रेन पूरा और ब्लड पूरा हाथों में प्रेस, फिर भी उसने रिकॉर्ड कर पाया।
तो मुझे एक बात बताओ, राघव मस्ती वस्ती करता है कि डिसिप्लिन बच्चा है?
करता हूँ।
करते हैं सर, डांटते वाटते हैं कि नहीं डांटते फिर?
अच्छा करता हूँ, डांटते नहीं कर, अच्छा नहीं करता डांटते।
तो डांट ज़्यादा पड़ती है कि प्यार ज़्यादा मिलता है फिर?
प्यार।
अच्छा, मुझे एक बात बताओ, जब तुम चक्रासन कर रहे थे, सब लोग देख रहे होंगे, कैमरा वाले, सर थे, मम्मी थी, डैडी थी, दादी थी, तो डर लग रहा था कि कर पाओगे कि नहीं कर पाओगे?
हम सर थे बस और दो सर थे। अपना ना बस चक्रासन में सर पीछे थे, मैं आगे था, कैमरामैन आगे थे बस। फिर मैं सीढ़ी पे देखा और करा।
वाह, अब तुम्हारे दोस्त कहते होंगे यार हमारा राघव तो बहुत स्ट्रांग है, बोलते हैं दोस्त? क्या बोलते हैं स्कूल वूल जाते हो या क्लास वास में?
अभी दोस्तों बात ही नहीं हो रही है।
किसी से बात नहीं होती? किसी का फोन वोन
नहीं।
नहीं? मुझे एक बात बताओ, राघव को खाने वाने का पसंद है, खेलना वेलना?
खाना।
खाने में क्या अच्छा लगता है राघव को?
पनीर।
अच्छा, तो डाइट करते हो कि फिर जो मन हो आइसक्रीम, चॉकलेट सब खाते हो?
जो मम्मी देती वो।
अच्छा, मतलब डाइट करते हो। अ, तो बेसिकली एज बहुत कम है, तो खान-पान का क्या ध्यान रखते हैं, एंगेज कैसे रखते हैं इसको बेसिकली?
खान पान में तो आप जितना उनकी मम्मी से पूछेंगे तो सबसे कि जो भी डाइट इनकी मम्मी का सुबह से इनका डाइट बादाम, काजू, अ, शेक देना, पपई, वो सब उनकी मम्मी इनके देते हैं, जूस वगैरह भी काफ़ी। और लॉकडाउन में तो काढ़े से लेके सब उन्होंने दिए और उनका हिस्से पूरी फैमिली का सेहत उनकी मम्मी का अच्छी रही।
अ, राघव मुझे एक बात बताओ, अभी 3 रिकॉर्ड हो गए ना अपने? 3 ही हुए ना कि ज़्यादा हो गए?
तीन।
अच्छा, अब आगे क्या करना है फिर?
आगे मेरे को अपना और रिकॉर्ड बनाना है और ओलंपिक के लिए गोल्ड मेडल लाना है, मेरे को इच्छा है मेरी।
अ, किस चीज़ में गोल्ड मेडल लाना चाहोगे तो?
कराटे
ओहो, तो फिर विजय सर ट्रेन कर रहे कि नहीं कर रहे?
कर रहे हैं।
अच्छा, क्या बात है। अ, विजय सर मुझे एक बात बताइए, अभी, अ, आगे का क्या प्लानिंग चल रहा है, मतलब किस चीज़ पे आप ज़्यादा से ज़्यादा फोकस कर रहे हैं राघव को लेकर, क्या सिखाना चाहते हैं?
अभी तो राघव का एक, अ, लास्ट बेल्ट बच्चा हुआ सबसे पहले कि ये अपने अ, ये नागपुर में सबसे छोटा बच्चा होगा जो अभी ब्लैक बेल्ट हासिल करेगा। ब्लैक बेल्ट का तो हमारा साढ़े चार पाँच साल का कोर्स होता है, पर इसको मुझे और उसको रगड़ना है। अगर दूसरी क्लास देखा जाए अभी तक तो ब्लैक बेल्ट मिल जाता था, पर उससे मुझे छः साल में इसको और एक सात साल में एक ब्लैक बेल्ट हासिल, जब तक ये पूरा परफेक्ट नहीं होगा मेरे, मेरे नज़रिए में, इसको योगा परफेक्ट आना चाहिए, जिम्नास्टिक परफेक्ट, कराटे में जो मास्टर डिग्री होना चाहिए, तो जब जाके उसमें ब्लैक बेल्ट होगा। ये कंटिन्यू सुबह मॉर्निंग चार घंटे नॉन स्टॉप प्रैक्टिस करता है, ये नॉन स्टॉप।
अ, शरारती है कि एकदम डिसिप्लिन बच्चा है?
नहीं, नहीं, ये सभी में मिल जाता है। अगर हम इसको मस्ती करें तो हमारे मस्ती करेंगे, प्रैक्टिस में तो प्रैक्टिस में सीरियस हो जाएंगे, पढ़ाई में तो पढ़ाई में भी सीरियस हो जाता है।
अ, कभी परेशान वरेशान करता है कि नहीं करता है?
परेशान तो बहुत करता है। <laughs>
करना भी चाहिए, बच्चे वाली कुछ तो हरकतें, वो सब बड़ा बड़ा वाला ही करेगा तो कैसे चलेगा। स्कूल वगैरह बंद है अभी, तो फिर आधे से ज़्यादा टाइम तो राघव, अ, मतलब प्रैक्टिस में रहता है, तो कभी चिड़चिड़ विड़चिड़ नहीं करता है कि मतलब सर आप नहीं करते ना?
नहीं नहीं, मुझे तो कोई भी नहीं, वो तो मेरे साथ रहेगा तो उसको तो चार घंटे भी कम है उसको मेरे साथ में। वो तो दिन भर में प्रैक्टिस वो चौबीस घंटे में करने को तैयार है मेरे साथ में।
अ, राघव सर तो बोल रहे हैं कि कराटे खेलना है, लेकिन राघव को बड़े होकर क्या बनना है?
मेरे को कराटे खेलना है और लॉयर भी बनना है, दोनों करना है।
अच्छा, मतलब पापा लॉयर है तो आपको लॉयर बनना है और सर बोले कराटे, और खुद कुछ नहीं करना है?
कराटे और लॉयर बनना है पर
ओहो हो, तो तैयारी चालू है कि नहीं चालू?
चालू है।
अच्छा, मुझे एक बात बताओ, घर का खाना अच्छा लगता है कि बाहर का खाना अच्छा लगता है?
घर का।
हाँ, और मुझे बताओ, दोस्त याद आते हैं कि नहीं आते?
नहीं।
क्यों, सर याद आते?
हाँ।
हाँ, हमारा बहुत ही प्रोफेशनल है राघव। अ, राघव के मॉम डैड से भी बात करते हैं, और जिनका बच्चा मेरे ख्याल से इतना एक्टिव हो और इतनी कम उम्र में इतनी सारी चीज़ें उसके नाम पर हो, तो मेरे ख्याल से हर माता-पिता को गर्वान्वित ही महसूस होगा।
तो उनके पेरेंट्स से भी जानते हैं कि किस तरीके से वो राघव का ध्यान रखते हैं, अ, क्योंकि किसी और के हाथ में सौंप देना और उसकी निगरानी करना थोड़ा डिफरेंट होता है, लेकिन हाथ अगर मजबूत हो, साथ देने वाले हो, तो मेरे ख्याल से फिर कहना ही क्या। तो ऐसा ही एक बहुत ही गुरु शिष्य का बहुत ही प्यारा रिलेशन है। अ, हम राघव के मॉम डैड से भी बात करते हैं, उनका क्या कहना है राघव के बारे में, परेशान करता है कि नहीं करता है, जानते हैं।
बाय। सब जानना चाहते हैं मेरा फेवरेट कलर, मेरा फेवरेट डेस्टिनेशन, मेरी फेवरेट डिश, पर कोई ये नहीं पूछता कि फेवरेट डिश मैं बनाती कैसे हूँ। अरे यार, जिसे टेस्टी खाना पसंद है वो अच्छे टेस्ट तक पहुँच ही जाता है। सुरुचि मसाले, खाने में हो रुचि तो घर लाइए सुरुचि।
अपने सपनों की उड़ान भरने की इच्छा तो हर किसी की होती है,
पर पंख भी तो मजबूत होने चाहिए, जो देता है Flywheel Aviation Academy.
जो देता है Flywheel Aviation Academy.
Flywheel Aviation Academy एक ऐसा इंस्टीट्यूट है जहां पर एयरलाइंस एंड एयरपोर्ट हॉस्पिटैलिटी और टूरिज्म मैनेजमेंट, साथ ही यहां campus interview, guidance by industry expert, practical training at airport, expert faculty, personal grooming जैसे कई सारे बेनिफिट्स आप पा सकते हैं। Flywheel Aviation Academy, 1 degree, 3 job opportunities. Flywheel Aviation Academy gives you a degree और diploma with a job. Flywheel Aviation Academy, 365 Gandhinagar, LAD College Square, beside Karnataka Bank, Nagpur.
तो इस ओर है राघव और इस ओर है राघव के माता-पिता। और मैंने कहा कि इतनी कम उम्र में अगर कोई कीर्तिमान स्थापित करे तो माता-पिता तो गर्वान्वित होंगे ही। अ, मैं कहूँगा कि जैसे कि, अ, विजय सर ने बताया कि ढाई साल की उम्र में ही मम्मी उसको कराटे क्लास लेकर गई, तो ये आया कहाँ से दिमाग में कि इतनी कम उम्र में जहाँ बच्चे लोग प्ले स्कूल में डालते हैं अपने बच्चों को, आप कराटे क्लास लेके गए?
सर वो मस्ती बहुत करता था, बहुत उछल कूद करता था, तो उसकी एनर्जी कहीं ज-, अच्छी जगह चैनलाइज हो, इसलिए उसको कराटे क्लास लेके गए।
अच्छा। वैसे हम, मैं जब से राघव को देखा तो राघव बहुत ही शांत, एकदम सभ्य, कभी कोई शरारत नहीं, कुछ नहीं। सर जैसे लगे हाँ सर हाँ सर। तीन रिकॉर्ड्स अभी नाम पर हो चले और थोड़ा डिफिकल्ट होता है इतने छोटे बच्चे से इतनी चीज़ें कराना। जैसे अभी भी मैं बात कर रहा था तो उसने कहा कि क्लासेस करता हूँ, फिर कराटे क्लासेस, तो आपको भी लगता होगा बहुत ज़्यादा बिजी हो गया।
सर देखिए, बिजी तो है बट स्टडी और स्पोर्ट्स दोनों इम्पोर्टेंट है लाइफ के लिए। और ये बेसिक स्टार्टिंग से, बचपन से ही अगर स्टडी और स्पोर्ट्स की आदत हो गई तो लाइफ आगे जाके स्मूथ होती है। तो जिस तरह से पढ़ाई इंपॉर्टेंट है उस तरह से स्पोर्ट्स लाइफ में भी बहुत इंपॉर्टेंट है। स्पोर्ट्स आदमी को, बच्चों को जीत हार या जैसी परिस्थिति है वैसी परिस्थिति को फेस करना, बोल्डली फेस करना, ये सब चीज़ें स्पोर्ट्स सिखाता है। और पढ़ाई के साथ में कॉन्फिडेंस लेवल अगर बढ़ा रहा अपना, तो बच्चा कभी भी कहीं भी अपना मुकाम हासिल कर सकता है। तो इस वजह से स्पोर्ट्स डिसिप्लिन सिखाता है और डिसिप्लिन की वजह से बच्चा ट्रेन होता है और लाइफ में ग्रो होगा, ऑलवेज ग्रो होती रहती है उसकी। तो इसके वजह से sports is must for everyone. At the same time पढ़ाई भी जो बहुत कंपलसरी है बच्चों को, पढ़ाई एंड स्पोर्ट्स, ये दोनों कॉम्बिनेशन बहुत ज़रूरी है।
वो पहले की कहावत थी ना, पढ़ोगे लिखोगे तो बनोगे नवाब, खेलोगे तो, तो होगे खराब। तो अभी ज़माना बदल गया है, सारी चीज़ें बैलेंस करनी पड़ती है। जैसे सर ने आपकी बहुत तारीफ़ की मैम की, इसके डाइट का, पूरे परिवार का डाइट का ख्याल रखती हैं आप, और इसका तो स्पेशली रखना पड़ता होगा। तो क्या-क्या बेसिक चीज़ें इसके खाने में ध्यान रखती है ताकि इसको एनर्जी मिले, प्रोटीन मिले?
बेसिक बेसिकली सर जो घर का प्रोटीन है, जैसे काले चने, बादाम, अखरोट और घी उसको थोड़ा ज़्यादा देती हूँ मैं। ये सब घर का जो भी बेसिक प्रोटीन है, भीगे शेंगदाने जो मूंगफली के दाने बोलते हैं वो, बादाम, इस तरह की चीज़ें।
जो नॉर्मल नेचुरल जो चीज़ें हैं, जो घर घर की जो चीज़ें हैं, हम उसको वो दे रहे हैं, ना कि उसको प्रोटीन पाउडर या फिर कोई मेडिसिन, प्रोटीन से रिलेटेड कैप्सूल्स, ऐसा कुछ भी नहीं।
घर की।
उसको जो नॉर्मल फूड है, जो घर में बनता है food along with juices, fruit juice और साथ साथ में विटामिन सीज वगैरह जो भी ऑरेंज जूस, मौसम्बी का जूस, ये जो सब बनते हैं वो घर का में जो बना हुआ वो चीज़ें हम उनको प्रोवाइड करते हैं। We are not towards protein powder और या फिर प्रोटीन शेक, ऐसा कुछ भी नहीं है। Natural diet.
अ, मैं ये कहूँगा कि, अ, एक बहुत बड़ी बात होती है इतने कम उम्र में, शायद हम लोग भी इस उम्र में भी इतना सब अचीव ना कर पाए। रिएक्शंस मिलते होंगे बाकी बच्चों के, पेरेंट्स के, आपके रिलेटिव्स के, तो तब कैसा लगता है और क्या कहते हैं वो लोग?
देखिए, बहुत प्राउड फीलिंग होती है कि अपना बच्चा कुछ बड़ा कीर्तिमान करे, और साथ में और प्राउड फीलिंग जब आती है कि जब उसका एप्रिसिएशन हो और सब लोगों में उसको मा-, मालूम पड़ता है जिस तरह से कि भैया बच्चे ने किया है, और लोगों के फ़ोन आते हैं, लोगों के कॉन्ग्रेचुलेशंस के मैसेज आते हैं, तो एक प्राउड फीलिंग के अलावा उसके साथ डबल प्राउड फीलिंग जो होती है वो एक अलग ही मज़ा है। ऐसा लगता है कि हाँ बच्चे ने कुछ मज़ा किया है, बहुत अच्छा किया है, तो अपने को एक अलग प्राउड फीलिंग आती है, कॉन्फिडेंस लेवल और बढ़ जाता है। अब बच्चे की तरह तो, तो बच्चा नॉर्मली बच्चों को अपने पापा के थ्रू माना जाता है, पहचाना जाता है, बट आजकल ऐसा हो गया है कि राघव के वजह से ये राघव के पापा है, राघव की मम्मी है, जहाँ भी जाते हैं तो राघव के पापा राघव की मम्मी है, तो it's also one of the proud feeling हमारे को है।
अ, मैम क्या टेक देगी इस पे, मैम का क्या कहना है?
बस सेम सर ने जो बोला वो बहुत अच्छा लगता है जब बोलते हैं यार ये राघव की मम्मी है, और राघव बस ऐसे ही मेहनत करते रहे, मेरी यही इच्छा है।
अ, क्या होता है राघव, डांटता कौन है, मम्मी डांटती कि पापा डांटते बेटा?
दोनों भी।
दोनों भी डांटते हैं। और प्यार कौन करता है ज्यादा?
दोनों भी।
अरे ये तो बहुत ही डिप्लोमेटिक हो गया है ना। अ, शरारती है सबसे ज्यादा आप दोनों में से तंग किसको करता है कि मम्मी ऐसा ही होना, पापा यही चाहिए, यही खाऊंगा?
काफ़ी काफ़ी। नहीं, देखिए हमारे घर में क्या है, मैं थोड़ा स्ट्रिक्ट हूँ और मम्मी मेरे से ज़्यादा स्ट्रिक्ट है, तो हाँ, तो मम्मी को डिसिप्लिन बहुत कंपलसरी है उसकी मम्मी को।
अच्छा। बचना पाना मुश्किल है।
मम्मी का उसका बोलना है पढ़ाई, साथ में स्पोर्ट्स। कभी-कभी मैं एज ए फादर बच्चे आते हैं मेरे पास, पापा छुट्टी करा दो ना, कुछ छुट्टी करा दो, तो वो कुछ छुट्टी होती नहीं है मम्मी के स्ट्रिक्टनेस की वजह से, because mummy की वजह से, मम्मी की डिसिप्लिन की वजह से और ये उसने मुकाम हासिल किया है। तो full credit goes to mummy and Vijay sir.
आ, तो मैं आने ही वाला था इस सवाल पे और ये स्पेशली इस सवाल का जवाब मैं मैम से ही चाहूँगा। विजय सर का कितना बड़ा रोल रहा है और आपने विजय सर को ही क्यों पिक किया? पहला सवाल।
विजय सर का ही सबसे बड़ा रोल है, सही बात। और ऐसा कुछ नहीं, ये सब कोइंसिडेंस था। सर के पास मेरा जाना, सर को प-, राघव को सर ने पढ़ाना, फिर धीरे धीरे उसने सबसे पहले थर्मोकोल की शीट को ब्रेक किया था, तो सर को ऐसा लगा कि शायद सर ने बता दिया, हाँ कर सकता, तो सर का ही खुद इंटरेस्ट डेवलप हो गया।
राइट, कर सकते
फिर राघव भी कुछ करने लगा, सर भी कुछ, तो फिर मेरे को भी बहुत इंटरेस्ट आने लगा, मैं भी थोड़ा ज़्यादा ख्याल रखने लगी राघव का। तो सर ये कुछ चीज़ें प्री प्लान नहीं है, ये सब फ्लो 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 में धीरे धीरे होती गई।
मतलब होते राघव लॉयर भी बनना चाहता है और कराटे भी खेलना चाहता है, आप दोनों क्या बनाना चाहते हैं?
वो
देखिए, सबसे पहले तो राघव की चॉइस रहेंगी कि उसको क्या होना है, बट अभी बेसिकली राघव का आज जो मोटो है और हमारा भी ये ड्रीम है कि बच्चा इंडिया रिप्रेजेंट करे, इंडिया को खेले और इंडिया के लिए कुछ मेडल लाए। नॉर्मली सब बच्चों, सब पेरेंट्स की यही इच्छा रहती है कि बच्चा इंडिया को रिप्रेजेंट करके गोल्ड लाए, बट बेसिकली हमारी ये इच्छा है कि राघव स्पोर्ट्स में भी रहे और पढ़ाई में भी रहे, क्योंकि स्पोर्ट्स के साथ साथ में उसको जो उसके एडवांटेजेस मिलने वाले हैं उसको आगे अपने लाइफ में बहुत ज़्यादा काम आने वाले हैं। और विजय सर ने उस पर इतनी डिसिप्लिन रखी हुई है कि हमको we are very grateful and we are very thankful to God कि भगवान को हम बहुत शुक्रिया करते हैं कि विजय सर हमको मिले और विजय सर उसकी तरफ जो ध्यान दे रहे हैं, जो उसको ट्रेन कर रहे हैं, हमको लगता है कि आ-, आने वाले कुछ सालों में राघव कुछ कमाल करेगा।
बिल्कुल, दो दो गुरु मिले हैं और हर इंसान के लिए माँ उसकी पहली गुरु और दूसरा टीचर होता है, तुम्हें दोनों बहुत अच्छे मिले। तो फिर क्या बात है, तो दादी, दादी से बात करेंगे?
बहुत बड़ी प्लेयर है।
दादी और पापा दोनों प्लेयर हैं।
क्या बात करें, क्या दादी, क्या कौन से प्लेयर?
बास्केटबॉल, खो खो, कबड्डी।
ओहो, और पापा?
पापा बास्केटबॉल और कौन से बास्केटबॉल काउंटर थे यूनिवर्सिटी।
क्या बात है, तो हम दादी से भी पूछेंगे राघव के बारे में। बातों ही बातों में हमें पता चला कि राघव के घर में सभी स्पोर्ट्स कोटा है ना राघव? <laughs> पापा भी खेलते थे, दादी भी खेलती थी। तो दादी से पूछते, दादी इतना छोटा सा पोता है आपका, सात साल की उम्र है, तीन तीन रिकॉर्ड्स उसके नाम पे, कैसा लगता है आपको?
बहुत खुशी होती है, बहुत मतलब बहुत खुशी होती है। और ऐसा ही और आगे चलो, आगे चल के वो कुछ नया रिकॉर्ड करे तो ज़्यादा ही खुशी होएंगी।
आपको तंग करता है क्योंकि ऐसा होता है कि बच्चे जो दादा दादी को बहुत परेशान करते हैं, हमेशा उनके ही पीछे लगे रहते हैं। तो हमारा राघव कैसा है?
वो कुछ का, काम है तो वो बोलता करो एक करोड़ का केला, दादी का, हाँ दस लाख का क- केला और दादी का मोबाइल मेरा।
वाह, वाह, थोड़ा पूरा बोल के, बोल के, बोल के सुनाओ राघव।
दस लाख का केला, दादी का फोन मेरा।
तो ये केला मेरे को भी दे देना।
<laughs>
तो ये तो था हमारा छोटा सा राघव, और आई होप इसकी जो छोटी सी जर्नी है आप में से कई सारे लोगों के लिए जो है वो इंस्पिरेशनल रहेगी। और सबसे बड़ा रोल अगर इसमें किसी का है तो इसके पेरेंट्स का, टीचर्स का एंड फैमिली का सपोर्ट बहुत बहुत ज़रूरी है, क्योंकि बच्चे बहुत कीमती हैं। और हम दुआ करते हैं जल्दी राघव और भी ऐसे कई सारे रिकॉर्ड्स बनाए। हम फिर एक बार राघव से मिले, किसी और विषय पे, टॉपिक पे बात करें। पहली बार जब मिले तो राघव ने इतनी बातें नहीं की थी, लेकिन इस बार बहुत बातें की। अगर आप फेसबुक या यूट्यूब पर ये प्रोग्राम देख रहे हैं तो नीचे राघव के लिए अगर कुछ कहना चाहते हैं तो नीचे ज़रूर कमेंट कर सकते हैं। एसीएन या फिर जीटीपीएल पर देख रहे हैं तो हम लोग फेसबुक और यूट्यूब दोनों जगह मौजूद है, जहाँ पर आप हमें फॉलो, लाइक और शेयर ज़रूर कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। आई होप आप लोगों को ये प्रोग्राम ज़रूर पसंद आया होगा और आप देख रहे हैं तो देखते रहिए, सब घर पे रहिए, सबसे खास बात सुरक्षित रहिए, अपना और अपने परिवार का ध्यान रखिए।
देसी कलाकार।